नमस्कार, मैं हूं सृजन राज और आप देख रहे हैं मैं Bhi Bharat. देश में आदिवासियों की सामाजिक आर्थिक स्थिति को समझने के लिए जाने माने समाजशास्त्री Porfessor Virginius Xaxa की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई गई थी। इस कमेटी ने 2014 में एक विस्तृत रिपोर्ट सरकार को सौंप दी। इस रिपोर्ट में आदिवासी समुदायों के आर्थिक और सामाजिक मसलों पर अध्ययन किया गया है। रिपोर्ट में आदिवासी समुदाय के मुद्दों की पहचान के साथ-साथ उन कारणों को भी समझने की कोशिश की है जिसकी वजह से आदिवासी समुदायों के विकास में बाधा आती है। यह रिपोर्ट पीवीटीजी यानी विशेष रूप से पिछड़ी जनजातियों के बारे में विस्तार से बात करती है। इस रिपोर्ट में आदिवासी समुदाय के मसलों को सामने रखने के साथ-साथ उनके संभावित समाधान के लिए सुझाव भी दिए गए हैं। नौ साल बीत चुके हैं जब आदिवासियों से जुड़ी यह रिपोर्ट सरकार को सौंपी गई थी, लेकिन शायद ही कभी आपने इस रिपोर्ट का जिक्र कहीं सुना होगा। केंद्र सरकार और राज्य सरकार आदिवासी विकास के बड़े-बड़े दावे कर रही है। बजट में भी कई तरह की घोषणाएं की गई है, लेकिन सच्चाई यह है कि आदिवासी के भले के लिए बनाई जाने वाली योजनाओं या नीतियों के लिए जिन आंकड़ों की जरूरत है वह तक सरकार के पास नहीं है। सरकार ने इस रिपोर्ट को ठंडे बस्ते में क्यों डाल दिया, यह तो सरकार जाने, लेकिन हमें लगता है कि इस रिपोर्ट में कुछ ऐसी बातें सामने आती है जिन पर चर्चा जरूरी है। यह रिपोर्ट काफी विस्तार से लिखी गई है, इसलिए इस रिपोर्ट को एक एपिसोड में समेटना संभव नहीं होगा। इसलिए हम इस रिपोर्ट पर एक सीरीज आज से शुरू कर रहे हैं। यह रिपोर्ट सबसे पहले भारत में आदिवासी की परिभाषा और कुछ ऐतिहासिक तथ्यों की बात करती है। आइए आज इस सीरीज की शुरुआत हम भी इस बात से करते हैं। 1950 में जब देश का संविधान लागू हुआ तो उन समुदायों को जिन्हें अंग्रेज Tribal कहते थे उन्हें Scheduled Tribes कहा जाने लगा। लेकिन शेड्यूल्ड ट्राइब या अनुसूचित जनजाति की कोई सटीक परिभाषा संविधान सभा तय नहीं कर पाई थी। अगर संवैधानिक प्रावधानों की बात करें तो अनुच्छेद 366 और अनुच्छेद 342 अनुसूचित जनजातियों के परिभाषा को लेकर बात करते हैं।
यहाँ अनुच्छेद 366 कहता है, ऐसी आदिवासी जाति या आदिवासी समुदाय या इन आदिवासी जातियों और आदिवासी समुदायों के भाग या उनके समूह के रूप में परिभाषित किया गया है, जिन्हें इस संविधान के उद्देश्यों के लिए अनुच्छेद 342 में अनुसूचित जनजातियाँ माना गया है। वहीं अनुच्छेद 342 कहता है कि राष्ट्रपति किसी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के संबंध में वहाँ के राज्यपाल से परामर्श करने के बाद नोटिफिकेशन के ज़रिए उन जनजातियों या जनजाति समुदायों अथवा जनजातियों या जनजातीय समुदायों के भागों या उनके समूहों को निर्दिष्ट कर सकेगा। आज़ादी के बाद अनुसूचित जनजाति कहे जाने वाले समुदायों को परिभाषित करने की कई कोशिशें की गई है। ये कोशिशें कब हुई और कितनी कामयाब रही, इस पर आगे बात करेंगे। पहले थोड़ा इतिहास पर नजर डालते हैं। आदिवासी समुदायों को परिभाषित करने की पहली कोशिश 1881 में दिखाई देती है, जहाँ 1881 के जनगणना ने पहली बार भारत के आदिवासियों का उल्लेख किया था। इसमें उन्हें कृषक और देहाती जातियों के एक सब कैटेगरी में फॉरेस्ट ट्राइब के अंतर्गत रखा गया। इसके बाद 1901 के जनगणना में धार्मिक मान्यताओं के आधार पर जाति और जनजाति की अलग-अलग गिनती की गई। इसमें हिंदू धार्मिक मान्यता रखने वालों को जाति और प्रकृति की पूजा करने वालों को ट्राइब माना गया। फिर 1921 की जनगणना में आदिवासियों या ट्राइब्स की पहचान में उनके रहने की जगहों के आधार पर उनकी और अलग-अलग पहचान मिलती है। यह पहचान हिल और फॉरेस्ट ट्राइब्स की थी। इसी क्रम में 1931 की जनगणना में हिल और फॉरेस्ट में रहने वाले आदिवासी समुदायों को प्रिमिटिव ट्राइब्स यानी प्राचीन समुदाय माना गया। इस जनगणना में कुछ और तथ्यों को आधार बनाया गया, मसलन आदिवासी मुख्य धारा से अलग रहते हैं और उनकी अपनी अलग पहचान है, यह बात दर्ज होती है। इसी के साथ साथ गवर्नमेंट ऑफ India एक्ट 1935 लाया गया। इसमें आदिवासियों को बैकवर्ड ट्राइब्स का नाम दिया गया। इसमें उनकी जीवन शैली की तुलना मुख्य धारा या आधुनिक कहे जाने वाले समाज से हुई। आगे चलते हुए 1941 के जनगणना में आदिवासियों को उनके ओरिजिन को शामिल करते हुए किसी भी ऐसे समुदाय को जिसका Tribal ओरिजिन है, उनको इस सूची में शामिल किया गया।
देश की आज़ादी के बाद 1950 में बैकवर्ड ट्राइब्स की लिस्ट जो 1935 में लाई गई थी, उसका नाम बदलकर अनुसूचित जनजाति या शेड्यूल्ड ट्राइब कर दिया गया। उन्नीस सौ इक्यावन के जनगणना में 212 आदिवासी समुदाय थे। फिलहाल देश में किसी समुदाय को अनुसूचित जनजाति घोषित करने के कुछ मापदंड माने जाते हैं। हालाँकि अभी कोई ठोस व्यवस्था या परिभाषा तो नहीं है। ये मापदंड है विशिष्ट संस्कृति, ज्योग्राफिकल आइसोलेशन, बड़े पैमाने पर समुदाय के साथ संपर्क में संकोच, आदिम लक्षण और पिछड़ापन। आज़ादी के बाद आदिवासियों के रहन-सहन के सुधार के लिए कई कमेटियों का गठन किया गया, जिनमें से कई ने परिभाषा पर भी कुछ सुझाव दिए। आज देश में अनुसूचित जनजाति की जो सूची मौजूद है उसके मुख्यतः तीन सोर्स रहे हैं। पहला 1931 की जनगणना, दूसरा बैकवर्ड क्लासेस कमीशन 1955 और तीसरा 1965 की advisory committee on revision of list of scheduled caste and scheduled tribes. इसके अलावा भी कई कमेटियाँ बनाई गई जिनसे ये उम्मीद की गई थी कि वे देश में आदिवासी समुदायों को परिभाषित करने के लिए कोई मापदंड तय कर सके। इन कमेटियों का सिलसिला फर्स्ट बैकवर्ड क्लासेस कमीशन या काका केलकर समिति के गठन के साथ शुरू होता है। यह कमेटी संविधान के अनुच्छेद 340 के अंतर्गत राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त की गई थी। इस समिति ने अपना मत देते हुए कहा, आदिवासियों की एक अलग विशिष्ट जीवन शैली होती है और वह मुख्य धारा के समाज से दूरी बनाए रखते हैं। अनुसूचित जनजाति के लोग कोई भी धर्म मान सकते हैं। उन्हें अनुसूचित जनजाति माना जाता है उनकी विशिष्ट जीवन शैली के कारण। 1951 में Tribal वेलफेयर कमेटी, जो मानव वैज्ञानिकों, सामाजिक कार्यकर्ताओं और प्रशासकों को लेकर बनी थी, इस कमेटी ने आदिवासियों को तीन हिस्सों में बांटा। पहले थे ट्राइब्स, जो आज भी जंगलों में रहते थे और पुराने तौर तरीके से जीवन जीते थे। दूसरे थे सेमी Tribal कम्युनिटीज, जिनमें वो समुदाय आते थे जो गांवों में बस चुके हैं और खेती करते हैं। और तीसरे थे अकल्चरेटेड Tribal कम्युनिटीज, ये वो समुदाय थे जिन्होंने मुख्य धारा के साथ मिलकर आधुनिक जीवन शैली अपना ली थी। इसके बाद उन्नीस सौ उनसठ में एक और कमेटी बनाई गई जिसे धेबर कमीशन कहा गया। अफसोस कि यह कमेटी भी अनुसूचित जनजाति की कोई स्पष्ट परिभाषा देने में असफल रही। इसने सुझाया कि आदिवासी उन्हें कहा जा सकता है जो अलग पहाड़ों में अपना जीवन बिताते हैं और अगर वो मैदानी इलाकों में रहते हैं तब भी मुख्य धारा से कटे-कटे रहते हैं।
इसके बाद क्योंकि आदिवासियों के परिभाषा पर कोई स्पष्टता नहीं मिली थी, इसी वजह से सरकार ने लोकुर कमेटी का गठन किया। इस समिति का उद्देश्य आदिवासी सवाल पर तर्कसंगत और वैज्ञानिक ढंग से स्पष्टता लाना था। इस समिति ने कई नए समुदायों को सम्मिलित करने का प्रस्ताव दिया था, लेकिन इस समिति ने कुछ समुदायों को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने के जो आधार दिए थे वे बहुत स्पष्ट नहीं थे। फर्स्ट बैकवर्ड क्लासेस कमीशन के समय से देखें तो आज 706 आदिवासी समुदाय अनुसूचित जनजाति में शामिल है, यानी 1955 से अभी तक चार सौ चौरानवे से ज्यादा समुदायों का नाम इस सूची में जोड़ा जा चुका है। किसी समुदाय को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने का मसला आज भी विवाद पैदा करता रहता है। मणिपुर में मैतई समुदाय की अनुसूचित जनजाति में शामिल होने की मांग का परिणाम हम सब जानते हैं। उधर देश के कई राज्यों में कई समुदाय ऐसी मांग करते रहे हैं। इसी सप्ताह झारखंड और पश्चिम बंगाल के कुर्मी समुदाय ने बड़ा प्रदर्शन करते हुए खुद को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने की मांग की है। इस पृष्ठभूमि में यह Xaxa कमेटी की रिपोर्ट कहती है कि किसी समुदाय को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने के लिए ठोस आधार तय करने चाहिए। धन्यवाद।